जीवन में सुखी रहना चांते हो तो ये चार बातें टिटहरी से अवस्य सीख लेना जय स्री कृष्ण मित्रू स्वागत है आप सभी दर्शकों का फिर से हमारे यूटूब चैनल दरपड ग्यान गंगा में दोस्तों आज हम इस चैनल में एक नई वीडियो लेकर के उपस्तित हुए हैं जो कि ये वीडियो बहुती ग्यान बर्दक है और महत्पूर्ण भी है तो वीडियो शुरू करने से पहले अपने सभी दर्शकों से अनरोध करूँगा अगर हमारे इस चैनल पर नए आये हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब अवस्ट कर लेना बेल आइकन घंटी को भी अवस्ट से दबा देना ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले उन तक पहुँशता रहे तो आये दोस्तो इस प्रिसंग पर इस ग्यान भरी बातों पर ध्यान देते हैं दोस्तो अगर जीवन में आप सुखी रहना चाथे हो और पूरी जिंदगी जीना चांते हो मृत्तू से बचना चाथे हो दोस्तों यह सुनकर के आप मैं भी मानता हूँ क्योंकि इस दुनिया में जो भी आया है एक दिन वो जाएगा जरूर लेकिन कुछ प्राड़ी ऐसे होते हैं जो वो पूरी जिंदगी नहीं जी पाते और अदबर में ही इस दुनिया से चले जाते हैं वो कैसे जैसे किसी के दुआरा उनकी हत्या होना या फांसी खा के मर जाना या जहर खा के मर जाना या किसी बान से टकराना तम रत्तु को प्राप्त होना तो ऐसे प्राड़ी अदोगती में भटकते हैं और अपनी आदी उमर में ही दुनिया छोड़ देते हैं तो दोस्तो इस वीडियो का और इस प्रिसंग का तात्परिये ये है कि अपनी पूरी जिन्दगी जीना ही एक जिन्दगी कहा गया है तो दोस्तों वो पूरी जिन्दगी अगर जीना चाहते हैं और जीवर में सुखी रहना चाहते हैं तो ये चार बाते हैं कौन कौन सी हैं तो आईए दोस्तों मैं बताता पहली बाद, नमबर एक, घर में दोस्ट इस तरी का होना, नमबर दो, नौकर का जवाब देना, और नमबर तीन, मूरक मित्र का होना, और नमबर चार, घर में सरब का निबास होना, अगर ये चारों लोग, ये चार चीजें, जिस इनसान के घर में मौजूद हैं, तो उसकी जिन्दगी, कोई जिन्दगी नहीं है, सुकी बात तो बहुत दूर है, क्योंकि उसके तो सामने मौत खड़ी है, वो कैसे, तो आईए बिस्तार से, दोस्तों, पहली बाद, नमबर एक, घर में दोस्ट इस तरी का होना, यदि जिस प्राड़ी के घर में, जिसकी इस तरी द हित कर ले, और तुमें छोड़ दे, और उसके साथ चली जाए, और तुमारी गर्दन पर छुरी चलबा दे, अर्थात तुमारा बद करवा दे, कभी विश्वास मत करना, नमबर दो, नौकर का जबाब देना, यहीं तुमारा नौकर जबाब देता हो, तो उसका भी कभी व विश्वास नहीं करना चाहिए, कितने वक्त बनोकर तुमें कंगाल बना दे, और तुमारी हर चीज को गाइब करवा दे, कोई विश्वास नहीं करना चाहिए, तीसरी बाद, मूरक मित्र होना, यदि तुमारा मित्र मूरक है, तो उसका भी विश्वास करना गलत है, क्यों तुम्हारे चान्द पर जूता बजबाये तो उसका भी कभी विश्वास मत करना और चौती बात है घर में सरब का निवास होना यदि आपके घर में सरब निवास करता है तो उसका भी उस मनुस्व का भी कोई भरूसा नहीं है क्यूंकि की अगर गर में सरव निवास करता है तो पता नहीं कितने वक्त वो तुमें डस खाए और तुम इस दुनिया से अलविदा कहके चले जाओ अर्था तुमारी मरत्तू हो जाए तो वो टिटेहरी कहती है कि ये चार चीज़ें ये चार लोग जिसके घर में मौजूद हैं तो सु जीवन में सुख चांते हो और पूरी जिन्दगी जीना चांते हो तो तो दोस्तो कैसी लगी हमारी वीडियो अगर ये प्रिसंग और ग्यान भरी बात हैं आपको पसंद आई हैं तो हमारे चैनल को लाइक करना वीडियो को भी लाइक करना और दूसरों को भी सेयर करना ताक अब तक के लिए जैस्री किस्न, जैस्री रादे, जैस्री राम.